नमस्कार। ऐसे घर परिवार षड्यंत्र के अड्डे होते हैं, ध्यान रखना। हर घर परिवार में लड़ाई होती है, कोई बात होती है। जब चार या पांच जने साथ में रहते हैं ना, तो छोटी मोटी लड़ाई और छोटी मोटी बात होती रहती है। सबके विचार सेम नहीं मिलते हैं, लेकिन ध्यान रखना, घर में षड्यंत्र कब पैदा होते हैं, घर में दरार कब पैदा होती है, घर में एक दूसरे के प्रति ईर्ष्या की भावना कब आती है। ध्यान रखना, घर में लड़ाई होना बड़ी बात नहीं है, लेकिन जब घर में लड़ाई षड्यंत्र बन जाती है ना, तब लोग अपना स्वार्थ देखने लग जाते हैं, अपना हित ज्यादा और दूसरों का अहित देखने लग जाते हैं परिवार के लोग, तो वह घर षड्यंत्र के अड्डे बन जाते हैं। ध्यान रखना, अगर आपके भी घर परिवार में आप तीन चार भाई या आप पूरी फैमिली साथ में रहते हो, छोटी मोटी लड़ाई होती है, कोई बात नहीं, लेकिन अगर आपके भाइयों में, आपके परिवार में एक भाई अपना स्वार्थ देखता है, एक भाई अपना हित ज्यादा देखता है और सामने वाले का अहित देखता है, सामने वाले का देखता है कि यार वो मुझसे ज्यादा ना हो जाए, मैं ज्यादा हूं। जब ये भावना मन में आ जाए ना, तब समझ लेना कि वह घर कभी नहीं चल सकता आगे, उस घर के टुकड़े निश्चित हैं, क्योंकि ऐसे घर में षड्यंत्र होते हैं और जिस घर में षड्यंत्र होते हैं ना, वह घर एक दिन बिखर जाता है। इसलिए अगर आपकी फैमिली में भी छोटी मोटी बात होती है तो कोई बात नहीं, होने दे, लेकिन यह बात जरूर देखना कि फैमिली का कोई भी सदस्य अगर स्वार्थ की भावना से काम कर रहा है, अपना हित अधिक देख रहा है और सामने वाले किसी भाई का अहित देखने की कोशिश कर रहा है, तो उस भाई को आप समय रहते अलग कर देना, वरना वो स्वार्थी भाई, आपके परिवार का स्वार्थी सदस्य आपके पूरे परिवार को तहस नहस कर देगा। ऐसे स्वार्थी सदस्य को समय रहते अलग कर देना, वरना वो आपके परिवार को इतना छिन्न भिन्न करेगा ना कि आप साथ में बैठने रहने लायक नहीं रहोगे, आप साथ में चलने लायक नहीं रहोगे और आप उसका नाम लेना पसंद नहीं करोगे। इसलिए घर परिवार में जब ऐसे षड्यंत्र पैदा हो, जब किसी के मन में स्वार्थ की भावना पैदा हो, उससे पहले आप संभल जाना, उससे पहले उस सदस्य को अलग कर देना, नहीं तो वही सदस्य आपके परिवार का पतन का कारण बनेगा। इसलिए जब आप घर परिवार में रहते हो, सबके साथ में रहते हो, छोटी मोटी लड़ाई हो तो टेंशन मत लेना, छोटी मोटी लड़ाई हो तो उसको अपने दिमाग में और अपने माइंड में हवा मत बनाना। छोटी मोटी बातें, छोटी मोटी लड़ाई होती रहे। हाँ, बस एक बात जरूर ध्यान रखना, अगर आपके परिवार का कोई भी सदस्य स्वार्थ की भावना से काम कर रहा हो तो उस सदस्य को समय रहते अलग कर देना, वरना वही सदस्य आपके परिवार का पतन का पतन का कारण बनेगा और आपकी बदनामी कराएगा पूरे समाज में। इसीलिए ऐसे घर षड्यंत्र के अड्डे बन जाते हैं जिसमें परिवार के लोग अपना स्वार्थ देखने लग जाते हैं। इसलिए ध्यान रखना, जब परिवार के सदस्य में स्वार्थ की भावना आ जाए ना, तो समय रहते उसको अलग कर देना।